अगर आपकी भी बाइक में सामने के जो सौकप है वो लिकेज हो गए हैं तो इसको कैसे रिपेर करते हैं और ये जो लिकेज सौकप है दोस्तों अगर हम इसको रिपेर नहीं करेंगे तो हमारे जो ये सौकप बार है ये कट जाएंगे और हमको बहुती जादा मोटा खर्च इ इकाल लेना है जिसके बाद हम आसानी से हमारी जो बाइक है इसमें जो सौकप लिकेज हुए है इनकी ओईल सिल डाल सकते हैं और ओईल सिल कैसे डालते हैं और इसमें कौन सी कमपनी की हमको लेना चाहिए इसकी सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देंगे दोस्त तो जैसे कि आप ये देख रहे हो हमको चकक इस टाइप से खोल लेना है ये आप ये देख सकते हो हमने ये चकक को खोल करके यहां से हटा दिये हैं ये कुछ इस प्रकार हमने इसको हटा दिये किनारे में ये जो मढगाट है इसको 10 नंबर रिंग पाने की मदद से आसानी से ख और इसके बाद हमारे जो Sokup बार है इसको हम कैसे निकालते हैं और किस प्रकार इसको हम Repair करते हैं और इसमें कौन सो Oil लगता है सारी जानकारी Step by Step आपको Sokup रिपेरिंग से related हमारे आज की इस वीडियो में मिल जाएगी ताकि आपको हमारे इस वीडियो के बाद Sokup लिकेज वाली समस्य का सलूसन ढूनने के लिए यूटूब में दूसरे वीडियो पे जाना ना पड़े दोस्तों तो आप हमारे इस वीडियो में बने रही है तो जैसे कि दोस्तों आप ये देख सकते हो हमने सौकप बार से मढगाट निकाल लिए हैं ये देख सकते हो हम खोले रहे हैं ये बहुत सारा ओईल लिकेश था अब हम इसको ऐसे घुमा घुमा करके निकाल लेंगे आप ये देख सकते हो कुछ इस प्रकार उपर का नट खोलने के लिए हमको ये जो सौकप बार का ये वाला नट है इसको फिर से कसना पड़ेगा जबी हमारा जो ये 27 नंबर पट्टी पाने की मदद से सौकप बार के उपर वाला नट आसानी से खुल जाएगा दोस्तो आप ये देख सकते हो ये वाला नट अब इसके बाद हम दोस्तो इसको भी खोल लेंगे जैसा हमने इसको खोले थे सेम टू सेम वैसे ही इसको भी खोल लेंगे 27 नमबर पट्टी पाने की मदद से हम सौकप बार के उपपर वाले नट को आसानी से खोल लेंगे दोस्तो जिसके बाद हमारा एक कुछ इस प्रकार का डिस्चेंज निकलेगा जिसके नीचे एक वाइसर लगा होता है दोस्तो और इस्प्रिंग निकलेगी फिर से एक और हमारी जो की हमको यहीं पर ही रख देना है तसले के उपपर में जिससे बहुत सारा ओयल निकलता है नीचे हमको बिल्कुल भी नहीं रखना है दोस्तों नहीं तो हमारा जो sock up इसमें रेत चली जाएंगी बाद में spring लगाते समय और इसका पूरा अच्छी तरीके से oil खाली करने के बाद दोनों sock up बार है जिसमें से एक sock up बार की oil seal खराब थी लेकिन हमने जो bike हमारी खोले है हम इसकी दोनों ही oil seal चेंज कर देंगे ताकि हमारी जो sock up बार है उसमें दूसरे वाले में जल्दी परेशानी या फिर समस्य बिल्कुल भी ना आए दोस्तों अब हमको क्या करना है यह है दोस्तों हमारी sock up टी आप यह देख सकते हो कुछ इस प्रकार की sock up टी है यह जो sock up टी को कुछ इस प्रकार हमको यहां पे रग देना है और इसके बाद यह कुछ इस प्रकार की पिन रख करके हमको इसको ऐसे ठोक देना है दोस्तों यह ठोकने के बाद यह जो एलंकी है दोस्तों 6 नंबर वाली एलंकी इससे हमको क्या करना है यहां पे एक एलंकी नट लगा हुआ होता है जिसको हम बहुती जादा इजी और आसान तरीके से खोल सकते हैं यह कुछ इस प्रकार निकल जाएंगा दोस्तो हमारा जो सौक अप है उसके अंदर का मटेरियल देख सकते हैं हमने इसमें से पाइली निकाल लिए है यहां साकप से इसको निकालने के जरु और यह ओईल निकालने के लिए कुछ ऐसे वाला पेचकस लगता है दोस्तों आप यह देख सकते हो तेड़ा वाला जिससे हमारी जो ऑईल सील है वह पाइली से आसानी से बाहर निकल जाती है तो हमारे पास हीरो की आई स्मार्ट भाई किसमें क्या होता है एरो की आई सिल ल आती है तो हमने इसका क्या करें बजाज में भी सेम आईसी लगती है बजाच की फोरेस होगर डिस्कवर होगी इनमें भी सेम आइलसीर लग तो हम यह वाली जालेंगे यह ओर यह और रिजल बजाच की आ बहले यह और 10 उर्यूपे की पढ़़े की मुछ चांशेएं ूरु तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो बिल्कुल कम बजट में हम आपको बतारे हैं कि हीरो कंपणी की ओरिजिनल आइस आइलसील भी लगा सकते हैं अगर आपका बजट है तो नहीं तो आप यह जो बज़ाज कंपणी की original oil seal आती है दोस्तों जो कि 55 रुपए में आसानी से मिल जाती है 110 रुपए में आप ये 2 लगा सकते हो नहीं तो 200 रुपए में आप ये 2 लगा सकते हो आप अपने हिसाब से लगा सकते हो दोस्तों हम लगा रहे हैं बजाज वाली oil seal तो कुछ इस प्रकार दोस्तों ये जो हमारी oil seal है ये निकल जाएंगे और ये हमारी पुरानी वाली oil seal है जो कि कुछ इस प्रकार है जिसको बैठालने के लिए आपको क्या करना है पुरानी वाली oil seal को साफ कर लेना है की मदद से हम नई वाली ओयल सील हमारे जो सौक अप की पाई लिए उसमें बैठाल पाएंगे जैसे कि दोस्तो आप ये देख सकते हुए जो ओयल सील इसको हमने बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से बैठाल दिये हैं और इसके बाद आप ओयल सील लॉक लगा देंगे हम कुछ इस परकार ये हमने लॉक लगा दिये हैं यहाँ पर और ओयल सील पाईली का जो कवर आता है दोस्तो एक रबड वाला ये रबड वाला कवर भी हम आसानी से लगा देंगे इसमें और आपको ये जो ओयल सील है दोस्तो या फिर ये जो हमारी स्प्रिंग है सौक अप बार से निकली हुई इसको निकालते समय हमको यह ध्यान रखना है कि इसके साथ रेत बिल्कुल भी ना जाए अंदर में अब इसको फिटिंग का सेम टू सेम वही प्रोसेस होता है दोस्त तो जैसे कि दोस्तो आपने देखे थे पाइली की उपर में जो छे नंबर की एलंकी वाला नट लगा हुआ था जिसको हमने पीन से ठोक करके खोले थे दोस्तो इसको हमको जैसा का वैसा लगा देना है इसको एकदम फुल टाइट कर देना है दोस्तो हमको और इसके बाद हम आपको बता देते हैं इसमें बहुत प्रकार के आते हैं मिजोल कमपनी का डाल रहे हैं आप कोई सा भी डाल सकते हैं अच्छा वाला इससे भी हमको यही आईल मिला तो हम इसलिए यह अला आईल डाल रहे हैं भी आप इससे अच्छे वाले भी आईल डाल सकते हैं, तो यह देख सकते हैं, इसमें आता 175 ml, हम इसमें डालेंगे 140 ml के करीब, हमने थोड़ा सा बचा दी है, इसको एकदम पूरा नहीं डालना है, तो साका बहुत जादा हो जाएंगे, अब हमको बारी-बारी से इससे जो इस्प से, इसके बाद में इसका डिस्टेंस रहता है, इसको लगा देंगे, इसको लगा देंगे, यह लग चुका है, अब हम इसमें क्या करेंगे, इसका नट कर देंगे, इसका जो नट है, इसको हम इस्टेप से कर देंगे, पहले हाथ से ही कसेंगे, फिर इसके बाद में इसको ती में लगा के फुल टाइट करना पड़ेगा नहीं तो आइल लीकेज मारेगा इसका तो जैसे कि दोस्तों आप ये देख सकते हो हमारा जो एक सौकाप है ये कंपलीट हो गया है बस इसमें जो ये उपर करना ठैसको फूल टाइट करना बाकी है अभी जिसको हम कैसे टाइट करते हैं वो आगे बताएंगे जब तक हम इसका दूसरा वाला सौकाप पार है उसकी वी ओजिल सेंद कर लेते हैं सेम तूसी तरीके से आप देखते रहिए का हम इसमें बोलेंगे कर दो आपके। कर दो जब खब सायों अबना कर अबना कर दो अपसी कर समय है अबना कर दो कर दो कर दो कि आ वो प्रूल आ दो तो कि आ दो कर दो के नचट आट कर दोगा है तो हमारे जो दोनों सौका भाई ये कम्प्लीट हो गए है और अब हम इसको फिट करना शुरू करते हैं जैसे जैसे हमने खोले थे वैसे वैसे हम इसको फिट कर लेंगे लेकिन ये जो सौकब बार है इसके उपर का जो 27 नंबर वाला पट्टी पाने वाला नट है दोस्तो इसको सबसे पहले हमने जैसे खोले थे वैसे ही टाइट करेंगे आप ये देख सकते हो खोलने के लिए दोस्तो आप ये देख सकते हो हाँ अगर गाड़ी के सामने खड़े होंगे तो लेप्ट साइड में हमने खोले थे अब right side में हम इसको कस रहे हैं जैसे कि आप ये देख सकते हो कसने के लिए हम कुछ इस प्रकार इसको इस्तेमाल करेंगे आप ये देख सकते हो ये एक हमने sock up bar कस दियें दोस्तों अब इसको हम खोल लेंगे जिस sock up में दोस्तों ये वाला निसान रहता है वो गाड़ी के clutch side में लगता है जिस तरप ये clutch रहता है दोस्तों उस side में लगता है और जिसमें निसान नहीं रहता है आप ये देख सकते हो वो लगता है अमारा सामने के brake वाले side में दोस्तों तो अब हमने जैसा इसको खोले थे वैसा फटा-फट से इसको fit कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार हमने इसको fit किये हैं दोस्तों आपको प्रौस्ट आपको अज़ ऍहाब किस बच्सोंट प्रौस्तों आपको अपको अबता है तोस्तों तो जैसे कि दोस्तो आप ये देख सकतो हमारी जो बाइक है हीरो की स्प्लेंडर बाइक दोस्तो जिसमें हमने सौक अप में आईल सिल डाल करके कम्पलीट कर लिये हैं आपने देखा आज के इस वीडियो में हमने आपको step by step बताए हैं दोस्तो कि सौकप में aisle seal कैसे डालते हैं और इस तरीके से आप सौकप में aisle seal डालोगे तो आपकी जो सौकप बार है वो जल्दी लिकेज नहीं होगी और आज के इस वीडियो में हमने आपको बताए हैं अगर आप इसकी ओरिजनल वाली aisle seal ना लगाते हुए बजाज कंपनी की ओरिजनल aisle seal लगाओगे दोस्तो तो ये मात्र आपका 110 रुपए में काम हो जाएगा दोस्तो वाला तो आज का जो यह वीडियो है आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना दोस्तो अगर वीडियो पसं इंडोस्तो